आप मेरे सामने कर दो, मैं उसका नाम लेता हूँ जो कि आपको पता उसको पहचान ही लेगी।
सर देखिए, अगर वो पहचान भी लेगी तो डॉग हम आपको वापस नहीं देंगे।
Moo jis ghaav के साथ यहाँ पे आई थी वो तो कुछ दिन में भर ही गया था और साथ ही में हमें उसके लिए एक अच्छा घर भी मिल गया था। पर उसकी अडॉप्शन से 2 दिन पहले ही कुछ लोग आए जिन्होंने खुद को उसका ओनर बताया।
घर से कोई 10 दिन हो गए इस कुत्ते को गायब।
वो बात तो बहुत ही आराम से कर रहे थे, पर उनकी एक बात से हम अलर्ट हो गए और हमने Moo को उनको सौंपने से इनकार कर दिया। जो dogs बचपन से घर में पले होते हैं उनके लिए सड़क पर सर्वाइव करना बहुत मुश्किल होता है। Moo के घर से भागने के बाद उसको सड़क पर थोड़ी खुजली हो गई, थोड़े घाव हो गए और वो थक के घर के आगे बैठ गई। उन लोगों की जब Moo पे नजर पड़ी तो उनको इस पे बहुत तरस आया और उन्होंने इसका इलाज करवाना शुरू कर दिया। पर Moo का घाव तो ठीक होने की बजाय बढ़ने लग गया और उसकी पूरी पीठ पर फैल गया। जब Moo को लेके उसके रेस्क्यूअर्स यहाँ पे पहुंचे तो हम भी Moo के घाव को देख के हैरान थे, क्योंकि वो लोग तो उसका इलाज करवाने की बात कर रहे थे, पर Moo को देख के लग रहा था कि जैसे उसके ऊपर उबलता पानी फेंक दिया गया हो। Moo को जांचने से पहले हमने उसको मजल पहनाया ताकि वो हमें काट ना सके। उसके काटने से तो हम बच गए, पर उसकी चीखों ने हमें अंदर तक मानो चीर दिया हो। उसके कान भी कटे हुए थे। बीते ज़माने में शिकारी अपने कुत्तों के कान और पूंछ काट देते थे ताकि और जानवर उनकी लटकते कान या पूंछ को पकड़ ना ले। पर नासमझी में अब लोग इसको फैशन मान अपने कुत्तों को बिना मतलब का दर्द देते हैं। उसको जांचने के बाद पता लगा कि उसका घाव उबलते पानी या किसी बीमारी का नहीं बल्कि ओवरडोज का नतीजा है। क्योंकि ब्रीड dogs की इम्यूनिटी कम होती है, इसीलिए शायद कई डॉक्टर या फार्मासिस्ट उनको डोजेज बढ़ा के देते हैं और Moo के केस में भी यही हुआ। हमने जब अपने वीकली अपडेट में Moo की कहानी बताई तो मैक्लोडगंज से सोनम जी ने उसको देखा और फार्म पे उससे मिलने आई। उन्होंने बताया कि उनके पास Moo जैसा ही एक डॉग था जो अब नहीं रहा, तो इलाज खत्म होने के बाद वो Moo को अडॉप्ट कर लेंगी। Moo की रिकवरी चल ही रही थी कि बीच में एक हादसा हो गया। केनल से भागने के चक्कर में उसके एक पैर में नर्व डैमेज हो गई और हमें अडॉप्शन कुछ दिन के लिए टालनी पड़ी। अब क्योंकि Moo केनल में इतना परेशान थी, हमारे एक वॉलंटियर श्रीश ने उसको कुछ दिन फॉस्टर करने का फैसला किया। अब अडॉप्शन में 2-1 दिन ही बचे थे, पर कुछ लोग आए और उन्होंने कहा कि Moo उनकी पेट थी।
घर से कोई 10 दिन हो गए इस कुत्ते को गायब।
पर उनकी एक बात सुन के हम दंग रह गए। इसके कान आपने कटवाए
कान तो हमने कटवाए थे।
क्यों?
पहला जो हमारे पास इसी नाम की और थी ना, उसके भी ऐसे कान।
ये कोई बात ही नहीं हुई ना कि आपने उसके भी कान काटे थे, इसके भी कान काटे, आप डबल क्रूएल्टी कर रहे हो ना।
हाँ, ये तो आपने 2 कुत्तों के साथ गलत किया। मैं तो आपको कहूंगा आप तीसरा कुत्ता मत लेना ना फिर। अब कान काटना ना सिर्फ बेकार, क्रूर और दर्दनाक है, बल्कि गैर कानूनी भी। तो हम Moo को उनको वापस तो नहीं सौंप सकते थे। कान कटे होने की वजह से कुत्तों के कान में पानी भी जा सकता है, जिससे इन्फेक्शन भी हो सकता है और वो बहरे भी हो सकते हैं। पर Moo के साथ अब ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि अब वो सड़क पे नहीं, एक घर में सुरक्षित है।